बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। Welcome to my YouTube channel. तो आज मैं आप लोगों से kheer की रेसिपी शेयर करूँगी। यहाँ पर मैंने एक लीटर दूध लिया है और इसको हम बॉयल कर लेंगे। तो इसी दौरान अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकॉन भी ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो ये मैंने फुल मलाई वाला दूध लिया है। तो वीडियो को आपने एंड तक देखना है, स्किप आपने बिल्कुल नहीं करना। ये kheer बहुत ही मज़े की और बहुत ही लजीज बनती है। तो यहाँ पे मैंने laziza kheer का डिब्बा लिया है। तो यहाँ पे दूध को बॉयल आना शुरू हो गया है। तो अब हम ये laziza kheer का डिब्बा इसमें डाल देंगे। तो ये laziza kheer का एक डिब्बा एक लीटर दूध के लिए होता है। तो ये आपने डिब्बा इसमें तभी डालना है जब इस दूध को बॉयल आ जाए, उससे पहले आपने इसमें नहीं डालना। तो यहाँ पे मैं पूरा पैकेट इस एक लीटर दूध में डाल दूँगी। तो इसमें हमने चीनी बिल्कुल भी ऐड नहीं करनी। अगर आपको ज़्यादा चीनी पसंद है तो आप इसमें और डाल सकते हैं, वरना ये इस laziza kheer के डब्बे में पहले ही चीनी होती है, तो इसलिए हम इसमें और चीनी ऐड नहीं करेंगे। तो आपने इसको चम्मच के साथ हिलाते रहना है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। कभी-कभी खाना खाने के बाद थोड़ा मीठा हो तो बहुत ही मज़े का लगता है। तो इसको हम इसी तरह से चम्मच के साथ हिलाते रहेंगे और इसको हमने तब तक पकाना है जब तक ये गाढ़ी ना हो जाए। तो इसको पकाते हुए तकरीबन 20 से 25 मिनट तो लग ही जाते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए थोड़ी-थोड़ी गाढ़ी होना शुरू हो गई है। तो इसको आपने वक्फे वक्फे से चम्मच के साथ हिलाते रहना है, ऐसे आपने बिल्कुल नहीं छोड़ना क्योंकि ये kheer आपके नीचे भी लग सकती है और इसमें गुठलियाँ भी बन सकती हैं, तो जिससे आपकी kheer अच्छी नहीं बनेगी। तो इसलिए हम इसको चम्मच के साथ इस तरह से हिलाते रहेंगे। तो आप लोगों से हम जो भी रेसिपी शेयर करते हैं तो प्लीज़ उस रेसिपी को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर किया करें और वीडियोस को लाइक भी किया करें। तो यहाँ पे हमें इसको पकाते हुए तकरीबन 15 से 20 मिनट हो चुके हैं। तो ये देखिए हमारी kheer भी गाढ़ी हो चुकी है।
तो इसको हम मज़ीद पाँच मिनट के लिए और पकाएंगे। तो आप भी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपकी kheer कैसी बनी है। तो यहाँ पर ये देखिए हमारी kheer अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम फ्लेम को ऑफ़ करेंगे और इसको हम एक बाउल में निकालेंगे। निकाल के फिर हम आपको इसकी फ़ाइनल लुक दिखाते हैं। तो ये देखिए माशाल्लाह हमारी kheer बहुत मज़े की बनी है। तो आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।